पटना से एक बड़ी कबर इस बीच मिल रहे है, नितीश कैबिनेट की आज बैठक होने वाली है CM नितीश कुमार इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे, कई एजेंडों पर मुहर लग सकती है सुबा साधे दस बचे नितीश कैबिनेट की बैठक होने वाली है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है ये नितीश कैबिनेट की आज मीटिंग होने वाली है मुख्यमंत्र इस बैठक की करेंगे अध्यक्षता और कई ऐसे एजंडे है जिन पर मुहर लगना संभव है आपको जानकारी देदे की सुबह साड़े दस बजे ही नितीश कैबिनेट की ये वैठक होने वाली है एक और बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा दे बिहार विदान सभा के श्रीत कालिन सत्र का एलान हो चुका है 6 नवंबर से 10 नवंबर तक चलेगा सत्र, 5 दिनों तक चलेगा वियार का श्रीत कालिन सत्र सदन के पटल पर रखी जाएगी आर्थिक सर्वे की रिपोर्ट, सत्र के हंगावेदार होने के पूरे आसार है सर्वे रिपोर्ट को लेकर बीजेपी सरकार को घेरीगी तो 5 दिनों तक बियार का श्रीत कालिन सत्र चलने वाला है और सदन के पटल पर आर्थिक सर्वे की रिपोर्ट रखी जाएगी आपको जानकारी देदे के सत्र के हंगामेदार होने के पूरे पूरे आसार नजर आ रही है सर्वे रिपोर्ट को लेकर बीजेपी सरकार को घेरने की रणनीती बना रही है ये बड़ी खबर है बियार विदान सभा के श्रीत कालिन सत्र का एलान हो चुका है 6 नवंबर से 10 नवंबर तक चलेगा ये सत्र जिसमें की 5 दिनों तक बिहार का शुरित कालिन सत्र चलेगा सदन के पटल पर आर्थिक सर्वे की रुपॉर्ट रखी जाएगी जो भी लेखा जुभा सरकार का है उसे फेश किया जाएगा और 17 हंगामेदार हो सकता है इसके पूरे आसार है सर्वे की रुपॉर्ट सामने रखी जाएगी उसको लेकर बीजेपी सरकार को घीरेगी